Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं John Donne की poem जिसका नाम है Oh My Black Soul. तो इस poem में जो John Donne है उन्होंने बताया है कि अब वो ओल्ड होते जा रहे हैं और उनकी डेथ आने वाली है। अब वो कहते हैं कि मैंने अपनी जो लाइफ है उसमें बहुत सारे पाप किए हैं। अब जैसी ही डेथ आएगी तो उनकी जो आत्मा है जब वो परमात्मा से मिलेगी तो उन्हें अपनी लाइफ में जो भी उन्होंने पाप वगैरह किए हैं उन सब का हिसाब किताब भगवान को देना पड़ेगा और इसी को लेकर वो बहुत ज़्यादा डरते हैं। तो उसी के बारे में जो John Donne है उन्होंने इस poem में बताया है। सो स्टार्ट करते हैं। O my black soul now thou art summoned by sickness. तो यहाँ पर जो John Donne है वो अपनी आत्मा को कहते हैं कि ओ मेरी काली आत्मा, ओ मेरी ब्लैक सोल, यानी कि ब्लैक सोल क्यों कहा गया है? क्योंकि उन्होंने अपनी लाइफ में बहुत सारे सिन पाप किए हैं जिसके कारण उनकी जो सोल है अब वो काली हो चुकी है। वो कहते हैं कि नाउ दाउ आर्ट समन, कि अब बुलावा आ रहा है भगवान का बाय सिकनेस। ये जो सिकनेस है, ये जो बीमारियां हैं, ये क्या है, एक प्रकार का इशारा है कि अब क्या है कि भगवान का बुलावा आ रहा है। डेथ्स हार्लट एंड चैम्पियन, कि ये जो डेथ है वो क्या है, एक मैसेंजर बनकर आएगी कि अब मुझे सिकनेस आ रही है, बीमारी आ रही है और इसी बीमारी से क्या होगा, मेरी डेथ हो जाएगी और डेथ होने के बाद मेरी जो आत्मा है वो इस शरीर से निकलकर परमात्मा से जब रूबरू होगी तब क्या है कि मेरी आत्मा को जो भी लाइफ में मैंने सिन किए हैं, जो भी पाप किए हैं, उन सब का हिसाब किताब देना पड़ेगा। और यहाँ पर क्या है कि जो John Donne है वो क्या है कि बहुत ज़्यादा डरते हैं भगवान का सामना करने से, क्योंकि उन्हें पता है कि उन्होंने अपनी लाइफ में बहुत सारे पाप किए हैं जिसके कारण भगवान उन्हें अब माफ़ नहीं करेंगे। तो यहाँ पर वो जो अपनी कंडीशन है उसके बारे में बताते हुए कहते हैं thou art like a pilgrim, कि जो मेरी आत्मा है वो एक क्या है, पिलग्रिम की तरह है। विच अब्रोड हाथ डन ट्रीजर, जो कि क्या है कि पहले वो अब्रोड गई, यानी कि वो क्या है कि बाहर जाती है और वहाँ पर क्या है कि वो देशद्रोह करती है। जिस तरीके से मान लो कि एक कोई पर्सन है वो एक देश से जब वो दूसरे देश में जाता है और दूसरे देश में वो अपने ही देश के लिए कुछ गलत काम करता है, तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि इसी तरीके से जो मेरी आत्मा है वो भी क्या है कि एक पिलग्रिम की तरह है। भगवान ने मुझे इस संसार में भेजा था और मैंने इस संसार में बहुत सारे पाप किए हैं। अब मेरी इतनी हिम्मत नहीं है कि मैं वापस वहाँ पर यानी कि भगवान के पास जा सकूँ और अपने जो भी पाप किए हैं उन सब के लिए भगवान के सामने यानी कि पेश हो सकूँ। And dost not turn to whence he is fled. तो इस लाइन में यही कहा गया है कि अब मेरी इतनी हिम्मत नहीं है कि अब मैं वापस जा सकूं, कि एक देश से जब मैं दूसरे देश में आ गया और वहाँ पर जब मैंने अपने ही देश के साथ विद्रोह किया, देशद्रोह किया है, तो अब मेरी इतनी हिम्मत नहीं है कि मैं अपने देश में वापस आ सकूं।
इसके अलावा यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि मेरी जो आत्मा है, यानी कि मेरी जो कंडीशन है वो कैसी है, और लाइक अ थीफ, कि अब मेरी जो कंडीशन है वो एक थीफ, एक चोर की तरह है। Which tills that doom be rich wished himself deliver from prison. एक थीफ है जिसे क्या है कि प्रिजन का मीन्स होता है जेल, कि एक थीफ है जिसे जेल में कैद कर कर रखा है। तो अभी तो क्या होता है कि जो वो थीफ होता है वो अभी ये विश करता है कि उसे जेल से बाहर निकाल दिया जाए। But damned and hurled to execution wish that still he might be imprisoned. लेकिन अब क्या होता है कि जैसे उसे ये बात पता चलती है कि उसे तो यानी कि सज़ा दे दी गई है, फांसी की सज़ा दे दी गई है, अब वो जो थीफ है वो क्या विश कर रहा है कि मुझे पूरी जो उम्र है वो जेल में ही कैद कर कर रखो। यानी कि इसमें मेन बात क्या होती है कि जब हमें छोटी से कोई बड़ी सज़ा देने वाले होते हैं तो हम ये सोचते हैं कि इतना बड़ा बुरा होने से तो अच्छा है कि ये जो थोड़ा सा बुरा हो रहा है इसी से हम अपना सार लेंगे। तो सेम वही चीज़ यहाँ पर कही गई है, ठीक है। इसके बाद आगे लिखा हुआ है yet grace if thou repent. तो यहाँ पर अब क्या होता है कि पहले तो जो पोइट है वो कहते हैं कि मेरी जो आत्मा है उसने लाइफ में बहुत सारे क्या है पाप किए हैं, जिसके कारण अब मेरी इतनी हिम्मत नहीं है कि मैं भगवान के सामने उन सभी का जो भी है, जो भी मैंने गलत किया है उन सब के लिए भगवान से आ, सामना कर सकूँ। लेकिन अब यहाँ पर वो क्या कहते हैं कि अगर इफ़ दाउ रिपेंट, कि अगर तुम्हें पछतावा है तो तुम उस पछतावे से यट ग्रेस, भगवान की जो दया है वो पा सकते हो। यानी कि अगर तुम्हें अपने किए हुए पर पछतावा है तो तुम उसके लिए माफ़ी मांगो, जिससे कि जो भगवान है वो तुम्हें माफ़ कर देंगे। Thou canst not lack but who shall give thee that grace to begin. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि जो भी मैंने गलत काम किया है उसके लिए मैं पछतावा कर लूँ, लेकिन मुझे बताएगा कौन कि मैं कहाँ से शुरू करूँ। O make thyself with holy mourning black and red with blushing as thou art with sin, और wash thee in Christ blood which hath this might. तो ये जितनी भी तीन लाइन्स हैं इसमें क्या कहा गया है कि तुम्हें क्या है कि सबसे पहले तो अपने जो भी गलतियां हैं उन्हें क्या है एक्सेप्ट करना है। इससे क्या होगा कि जो तुम्हारी, जो भी तुम्हारा ब्लैक ब्लड है वो क्या है धीरे धीरे रेड होने लग जाएगा। तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है O make thyself with holy mourning black, कि तुम्हें क्या है कि होली मॉर्निंग का मीन्स है कि तुम्हें अपने जो भी गलत काम किए हैं उन सबको क्या है एक्सेप्ट करना होगा। इससे क्या होगा कि जो तुम्हारा ब्लड है वो ब्लैक से क्या हो जाएगा, रेड हो जाएगा।
इसके बाद क्या है कि तुम अपना जो ब्लड है उसे क्या है, यानी कि तुमने जो पाप वगैरह किए हैं उसे तुम्हें वॉश करना होगा किससे, क्रिस्ट के ब्लड से। अगर तुम अपना जो अपनी जो सोल है, अपनी जो आत्मा है उसे क्रिस्ट के ब्लड से यानी कि वॉश कर लेते हो तो इससे क्या होगा, that being red it dye red soul to white. तो तुम्हारी जो रेड कलर की सोल है वो वाइट में चेंज हो जाएगी। और यहाँ पर जो वाइट कलर है वो किसका प्रतीक होता है, यानी कि एक ऐसे इंसान जिसके ऊपर कोई भी दाग धब्बा नहीं होता है, जो कि यानी कि सही होता है, जिसने अपनी लाइफ में अगर कोई पाप वगैरह किए हैं तो उसके जो भी पाप वगैरह होते हैं वो भगवान के सामने जो भी उसने गलत काम किया है उसकी माफ़ी मांगकर वो सभी पाप है जो वो साफ़ हो जाते हैं। तो इसी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो आपकी पूरी ये जो poem है इसमें यही है कि जो पोइट होते हैं उन्होंने अपनी पूरी लाइफ में पहले तो बहुत सारे क्या है सिन किए होते हैं, पाप किए होते हैं। अब जैसे उनके सामने डेथ आने वाली होती है, अब उन्हें पता है कि उन्हें इस संसार को छोड़कर भगवान के पास जाना है, तब क्या है कि अब उनकी इतनी हिम्मत नहीं है कि वो भगवान को फेस कर सके, अपने जो भी गलत काम किए हैं उन सब के लिए भगवान को फेस कर सकें, इसके बारे में बताया गया है। लास्ट में क्या है कि एक सजेशन दे दिया गया है कि अगर तुम्हें अपने जो भी पाप वगैरह किए हैं उसका पछतावा है तो तुम्हें भगवान की भक्ति करनी चाहिए, अपने जो भी गलत काम किए हैं उसे एक्सेप्ट करना चाहिए, तो शायद तुम्हारे ये जो पाप हैं उसके लिए भगवान तुम्हें माफ़ कर दे। तो ये जो poem है आपकी Oh My Black Soul, ये एक सोनेट है जो कि फोर्टी लाइंस का है। और इसमें क्या होता है कि सबसे पहले तो एट लाइन जिसे ऑक्टेव कहते हैं, इसमें तो प्रॉब्लम बताई जाती है, और जो लास्ट की सिक्स लाइंस होती हैं उसे सस्टेट कहते हैं, जिसमें क्या है कि उन प्रॉब्लम का कोई ना कोई सॉल्यूशन बताया जाता है। तो होपफुली आपको ये जो poem है वो समझ में आ गई होगी। कोई भी अगर आपको डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम वगैरह होती है, कुछ भी आपको मैटर डिस्कस करना होता है, तो आप टेलीग्राम चैनल Nyi Shuruwat को ज्वाइन कर सकते हो। So thank you friends for watching my video. Thank you.